अस्सलाम अलेकुम चौथी चैप्र का दूसर अटाबिक हम पढ़ने जा रहे हैं मास एंड वेट आम दौर्वाफिजिक्स के अंदर जो वेट सब्वर किया जाते हैं वो नारमल लाइफ जो जिनारमल जिन्दगी के अंदर जो वेट हम सब्वर करते हैं उससे डिफरेंट है जो आम जिन्दगी में जिसे हम वेट कहते हैं फिजिक्स में उससे मास कहा जाता है मास के हैं किसी भी जिसम का मास से मराज ये कि उसके अंदर मैटर की कितनी मुकदार मालूम है कितनी मुकदार उसके अंदर माजूद है उससे हमने मास का नम दे दिया वेट कहा है वो फोर्स जिससे जमीन किसी भी चीज को अपने सेंटर की करफ अट्रैट करती है उसे हमने वेट का नम दिया अब मास किसी भी जिसम का मास हमेशा एक जितना रहता है दुनिया के किसी भी हिस्से में आप उसे ले जाएं वो मास से चितना रहता है लेकिन जो वेट होता है उसकी वेल्यूस तबदील होती जाती है जमीन के सेंटर के में के पास होगा वेल्यू पहुंच ज्यादा वेट की होगी जमीन से जितना फासला उसका ज्यादा होता जाएगा वेट के मगदार उतनी कम होती जाएगी नमबर थ्री में वेट एक स्केलर क्वेंटिटी है वेट एक वेक्टर क्वेंटिटी है जबकि मास एक स्केलर क्वेंटिटी है मास के मालूं करने के लिए डारेक्शन की जूर्थ पेश नहीं आती और वेक्टर वेक्टर वो क्वेंटिटी जिसके बताने के लिए समझाने के लिए हमें डारेक्शन की जूर्थ पेश आती है वो vector कहलाती है जहादा weight एक vector quantity है unit जो mass के हैं उसे हम kilogram में show करते हैं और जो unit weight के हैं उसे हम Newton में show करते हैं mass को arm physical balance होता है जो हमारे घरों में उस से हम मालूम करते हैं और weight को जब भी मालूम करेंगे spring balance के जरीए से हम weight को मालूम करेंगे अमीद है यह आपको सुन में आगा होगा